आज हम आपको बताने वाले हैं कि जो आपके Amazon Prime का अकाउंट है, उसको आप sign out कैसे कर सकते हैं, या उसको de-register कैसे कर सकते हैं, ठीक है, बहुत ही simple process रहता है, लेकिन दिक्कत क्या होती है, website और application में करना तो यह असान रहता है, यानि आपकी mobile application में, लेकिन अगर आप Fire TV Stick में क आता है, ठीक है, उपर profile का option आता है, नीचे setting का आता है, लेकिन कहीं पर logout करने का option नहीं आता है, तो Amazon Fire TV Stick के account को logout करने के हमारे पास दो तरीके रहते हैं, लेकिन वो दोनों सेम ही जगा पर जाते हैं, तो basically एक ही तरीका है normally, तो आप जैसे setting पर जाएंगे, setting पर जाने के लिए आपको Amazon Prime Videos में जाने की जुरूरत नहीं है, आप normal सा setting में जाएंगे, ठीक है, setting में जाने के बाद आप निचे scroll करेंगे, account and profile setting, तो direct ही हम इसको open कर देंगे, तो आप देख सकते हैं कि इसमें हमारा नाम आ रहा है, ठीक है, तो Amazon account, जिस account से यहां पर already login होके रखा है, तो हम इस पर क्लिक कर देंगे, तो क्लिक करने के बाद इसमें deregister का option आ रहा है, ठीक है, यही एक इकलोता तरिका है, जिसके थुरू आप logout कर सकते हैं successfully, जितनी यह Amazon की application रहती है, Fire TV Stick में, तो यहां से आप deregister कर सकते हैं, यानि sign out कर सकते हैं, और जो भी नए account है, आपका Amazon के account है, वो logout होंगे, ठीक है, तो हम deregister करने का option आ रहा है, तो उसके बाद हम इसको दोबारा से click कर देंगे, अब आप देख सकते हैं, deregistering your Fire TV Stick, तो इसमें थोड़ा सा time लगता है, तो 20-30 second के अंदर अंदर ही, यह process जो है complete हो जाएगा, और फिर दोबारा से इसमें sign in क करने का option आएगा, और नए account create करने का, तो आपकी choice है, आप उसको एंटर करके, फिर दोबारा से हम login कर लेंगे, तो दोस्तों आप देख सकते हैं, successfully जो हम logout हो चुके हैं, तो इस तरीके से आप logout हो सकते हैं, अपने Amazon के account में, साथ ही साथ, Fire TV Stick में भी इसमें logout हो जाते हैं एक साथ, आप चाहो तो यहां से अब, या तो नए account create कर सकते हैं, Amazon का, या अगर आपके पास friends or family के पास नए account है, और उसमें आपकी membership है नए account की, तो आप उससे login कर सकते हैं, और जुरूरी नहीं है कि आपके पास membership होनी चाहिए, Amazon Prime की, अगर आपके पास नहीं भी है, यूज कर सकते हैं, तो आपको भी इसमें Amazon का नए account डाल देंगे, और दोवारा से login कर लेंगे, तो login करने के लिए simple सा have an account पे click करेंगे, इस website को डालेंगे, ठीक है, amazon.com slash code, और यह जो आपको activation code आ रहा है, इसको आप enter करेंगे, और प्रॉपर तरिके से login हो जाएंगे, दू लोग इन हो जाएंगे, तो इस तरिके से आप किसी भी device से जो है, login कर सकते हैं इसमें, तो दोस्तों, उमीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, इसी तरह का similar content देखने के लिए, आप हमारे इस चैनल को subscribe कर सकते हैं, तो मिलते हैं ऐसे किसी similar वीडियो में, तब तक क झाले, बावाई दोस्तों!